हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों, आप में से काफ़ी स्टूडेंट ने मुझे कमेंट किया था कि सर आप पिछले एक वर्ष के top fifty current affairs पे एक वीडियो बना दीजिए, तो आपकी डिमांड पर मैं लेकर आ गया हूँ लास्ट वन ईयर के top fifty current affairs questions. बहुत इंपॉर्टेंट है ये, काफ़ी सेलेक्ट मैं किया हूँ इन पे, तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से अंत तक देखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यदि आपका आगामी कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम है, अभी विशेषकर जो railway group D exam चला उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, ये वीडियो। आप इस वीडियो को जरूर देखकर जाएँ। उसके साथ साथ S S C, bank, P S C, railway, police सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है कि हर गवर्नमेंट एग्जाम में आजकल लगभग पाँच से दस क्वेश्चन, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं current affairs से रिलेटेड। ठीक है, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके भी शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने सभी स्टडी ग्रुप में, फेसबुक, व्हाट्सएप, जितने भी स्टडी ग्रुप हैं, ताकि सभी की हेल्प हो सके जिनका भी एग्जाम होने वाला है। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए उत्साहवर्धन बढ़ाने के लिए। साथ ही हमारे चैनल को यदि पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको उसी तरह की डेली वीडियोज़ मिलती रहे। वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन होगा, उसमें क्लिक कर दीजिए, नोटिफिकेशन भी जरूर ऑन करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point search करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ दोस्तों, उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे हमारे द्वारा current affairs की डेली बनाई गई वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में स्थानीय आदिवासियों को लेकर बनाई गई सी आर पी एफ की बटालियन का नाम क्या है? दोस्तों, छत्तीसगढ़ में स्थानीय आदिवासियों को लेकर बनाई गई सी आर पी एफ बटालियन का नाम है बस्तरिया। ठीक है, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है। क्या नाम है? बस्तरिया नाम है। आपको बता दें कि बस्तरिया बटालियन की विशेषता यह है कि इसमें इस क्षेत्र के स्थानीय आदिवासियों को शामिल किया गया है और ये सभी जवान यहाँ की स्थानीय भाषा और इलाके को भली भांति समझते हैं। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, इसकी मैं पीडीएफ वहाँ पे सेंड कर दूंगा। telegram चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो उस लिंक पे डायरेक्ट क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपके पास टेलीग्राम नहीं है तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद आप online study point link पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको बहुत सारे पीडीएफ भी देता हूँ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने चंद्रमा के अंधेरे हिस्से में अनुसंधान के लिए उपग्रह प्रक्षेपित किया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी चाइना। ठीक है, चीन। चीन जो है तो हाल ही में चंद्रमा के अंधेरे हिस्से में अनुसंधान के लिए उपग्रह प्रक्षेपित किया है। ठीक है, आपको बता दें कि चीन ने हाल ही पृथ्वी एवं चीनी चंद्र अन्वेषण मिशन के मध्य संपर्क स्थापित करने के उद्देश्य से उपग्रह प्रक्षेपित किया है। इस मिशन का उद्देश्य चंद्रमा के दूसरे हिस्से के बारे में अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करना है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन डी चाइना। काफ़ी सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी जो है तो मैं सेलेक्ट करके इन वीडियो को बनाया हूँ, तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण आपके एग्जाम्स में चार से पाँच मार्क्स पक्का ये वीडियो दिला देंगे। नेक्स्ट है कि हाल ही में किसे न्यूयॉर्क पुलिस डिपार्टमेंट में पहली महिला पगड़ीधारी सिख अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है?
इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी गुरसोच कौर। आपको बता दें गुरसोच कौर को अमेरिका के न्यूयॉर्क पुलिस विभाग में पहली पगड़ीधारी महिला सिख सहायक पुलिस अधिकारी के रूप में शामिल किया गया है। इसका करेक्ट आंसर क्या है? गुरसोच कौर, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है दोस्तों, AfrAsia Bank Global Wealth Migration Review द्वारा जारी विश्व के सबसे अमीर देशों की सूची में भारत कौन से स्थान पर है? तो AfrAsia Bank Global Wealth Migration Review द्वारा जारी विश्व के सबसे अमीर देशों की सूची में इसमें भारत है छठे स्थान पर। ठीक है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि AfrAsia Bank Global Wealth Migration Review द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत विश्व का छठा सबसे अमीर देश है। ठीक है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने विश्व का पहला पानी पर तैरता परमाणु संयंत्र लॉन्च किया है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी रूस। ठीक है, रूस। आपको बता दें रूस ने वर्ल्ड का पहला तैरता हुआ परमाणु ऊर्जा संयंत्र लॉन्च किया है। अब तक किसी भी देश के पास इस प्रकार की तकनीकी नहीं थी। ठीक है दोस्तों, तो निम्नलिखित में से किस देश ने वर्ल्ड का पहला पानी पर तैरता परमाणु संयंत्र लॉन्च कर दिया? ये कर दिया रसिया ने, रूस ने। ठीक है, इसके अलावा यदि आप railway group D exam की तैयारी करें तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा एक इंपॉर्टेंट रिवीजन नोट्स तैयार किए गए, Pdf notes तैयार किए गए हैं। लिंक के वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। मात्र तीस रुपए की बुक है। यदि आपका railway group D का एग्जाम है तो इस बुक को आप जरूर देख लें, रिवीजन के लिए काफ़ी अच्छा मटेरियल हो जाएगा, काफ़ी कुछ जो कवर है इसमें। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इक्कीस मई दो हज़ार अठारह को रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से रूस के किस शहर में अनौपचारिक मुलाकात की? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है सोची। ठीक है, सोची में आपको बता दें कि अपने जो मोदी जी हैं इक्कीस मई को दो हज़ार अठारह को रूस के राष्ट्रपति जो है व्लादिमीर पुतिन से सोची में अनौपचारिक मुलाकात की है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, समुद्र के रास्ते दुनिया का चक्कर लगाने गई भारतीय नौसेना की छह महिला अधिकारियों वाली पहली नौकायन तारिणी कितने देशों की परिक्रमा कर स्वदेश लौट आई हैं? तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पाँच। ठीक, आपको बता दें समुद्र के रास्ते दुनिया का चक्कर लगाने गई भारतीय नौसेना की छह महिला अधिकारियों वाली पहली नौकायन तारिणी फाइव जो तो तारिणी पांच देशों की परिक्रमा कर स्वदेश लौट आई। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है, तारिणी इसका नाम है पहली नौकायान, पांच देशों की यात्रा। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, बार्सिलोना के स्ट्राइकर लियोनेल मेसी कितने बार यूरोपीय गोल्डन शू जीतने वाले पहले फुटबॉलर बन गए हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी पांच बार। ठीक है, आपको बता दें कि बार्सिलोना के स्ट्राइकर लियोनेल मेसी पांच बार यूरोपीय गोल्डन शू जीतने वाले पहले फुटबॉलर बन गए हैं और उन्होंने स्पेनिश लीग ला लीगा के दो हज़ार सत्रह अठारह सीजन में सर्वाधिक चौंतीस गोल करते हुए अड़सठ अंक हासिल किए हैं। ठीक है, तो बार्सिलोना के स्ट्राइकर लियोनेल मेसी कितने बार यूरोपीय गोल्डन शू जीतने वाले पहले फुटबॉलर बन गए हैं? पाँच बार। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, फुट भारतीय मूल के किस नेता को मलेशिया में कैबिनेट मंत्री बनाए जाने पर अल्पसंख्यक सिख समुदाय के पहले शख्स बन गए हैं पहले शख्स बन गए हैं?
दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है गोविंद सिंह देव। ठीक है, भारतीय मूल के नेता जो है गोविंद सिंह देव मलेशिया में कैबिनेट मंत्री बनाए जाने वाले अल्पसंख्यक सिख समुदाय के पहले शख्स बन गए हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, भारत ने किस देश की तरफ से स्टील और एल्यूमिनियम उत्पादों पर अतिरिक्त ड्यूटी लगाने के प्रस्ताव के खिलाफ कड़े कदम उठाने की घोषणा की है? तो दोस्तों भारत ने जो है तो अमेरिका के साथ, ठीक है, आपको बता दें कि अमेरिका की तरफ से स्टील और एल्यूमिनियम उत्पादों पर अतिरिक्त ड्यूटी लगाने के प्रस्ताव के खिलाफ भारत ने कड़े कदम उठाने की घोषणा की है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, आई सी आर ए इक्रा द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार देश की जी डी पी दो हज़ार सत्रह अठारह की चौथी तिमाही में कितने पर पहुंचने की उम्मीद है? करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन है सेवन पॉइंट फोर परसेंट। आपको बता दें कंपनियों के बेहतर लाभ और जो तो अच्छी फसल के लिए, रबी की अच्छी फसल के लिए दो हज़ार सत्रह अठारह की जनवरी मार्च तिमाही में सकल घरेलू उत्पाद जी डी पी की वृद्धि सुधारक सेवन पॉइंट फोर परसेंट रहने की उम्मीद है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, निम्नलिखित में से किस एजेंसी द्वारा स्वास्थ्य संबंधी सुविधाओं की उपलब्धता पर कराए गए सर्वेक्षण में भारत एक सौ पैंतालीसवें स्थान पर रहा है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी the Lancet. आपको बता दें कि हाल ही में लांसेट द्वारा जारी सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार भारत स्वास्थ्य सेवाओं के संबंध में एक सौ पैंतालीसवें नंबर पर है। लांसेट द्वारा कुल एक सौ पंचानवे देश शामिल किए गए थे, ठीक, one ninety five countries. Question number thirteen है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको आपको बिल्कुल रट लेना है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन है ओल्गा टोकारजुक। पोलैंड की साहित्यकार हैं ओल्गा टोकारजुक ने प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार जीता है और उन्हें यह पुरस्कार उन्हें फिक्शन उपन्यास फ्लाइट्स के लिए दिया गया है। तो उनके उपन्यास जो नॉवेल क्या नाम है, फ्लाइट्स, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, ये पोलैंड की हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा यह कहा गया है कि जी एस टी के कारण भारत की विकास दर धीमी है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए संयुक्त राष्ट्र द्वारा। आपको बता दें यू एन रिपोर्ट के अनुसार जी एस टी व्यवस्था और बैंकों की कर्ज वसूली की समस्या से देश की आर्थिक वृद्धि में दो हज़ार सत्रह में गिरावट आई, लेकिन इसमें धीरे धीरे सुधार की उम्मीद है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए, online study point search करिए अपने फेसबुक एप्लीकेशन से, वहाँ पे मैं बहुत सारे नोट्स शेयर करता हूँ हर एग्जाम से रिलेटेड। साथ ही इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, ऑनलाइन स्टडी पॉइंट के नाम से वो भी I D है, वहाँ पे मैं आपको डेली क्विज प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व कराता हूँ इंस्टाग्राम पे, तो लाइक और फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कैबिनेट मंत्री ने विराट कोहली, साइना नेहवाल और ऋतिक रोशन को फिटनेस चैलेंज दिया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी राज्यवर्धन सिंह राठौर। आपको बता दें कि ओलंपिक रजत पदक विजेता रह चुके खेल मंत्री जो है वर्तमान में राज्यवर्धन सिंह राठौर ने देश में फिटनेस को लेकर जागरूकता अभियान के तहत व्यायाम करते हुए अपना एक वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड किया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, इजरायल और किस देश ने के शिक्षा क्षेत्र में समझौता किया है जिसके तहत दोनों देश एक दूसरे के इतिहास किताबों में सुधार कर सकेंगे? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए म्यांमार। आपको बता दें इजरायल और म्यांमार ने शिक्षा के क्षेत्र में एक समझौता किया है जिसके तहत दोनों देश एक दूसरे की इतिहास किताबों में सुधार कर सकेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, हाल ही में किस भारतीय वेटलिफ्टर के डोप टेस्ट में फेल होने के कारण अंतर्राष्ट्रीय वेटलिफ्टिंग महासंघ ने उन्हें अस्थायी तौर पर निलंबित कर दिया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी संजीता चानू। ठीक है, आपको बता दें दो हज़ार अठारह कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक विजेता भारतीय वेटलिफ्टर संजीता चानू के डोप टेस्ट जो तो फेल होने के कारण अंतर्राष्ट्रीय वेटलिफ्टिंग महासंघ ने उन्हें अस्थायी तौर पर निलंबित कर दिया है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, सरकार द्वारा इकतीस मई दो हज़ार अठारह को जारी आंकड़ों के अनुसार मार्च दो हज़ार अठारह तिमाही में देश की जी डी पी वृद्धि दर बढ़कर कितने प्रतिशत रही, जो नवंबर दो हज़ार सोलह में नोटबंदी के बाद सर्वाधिक है? इसका करेक्ट आंसर है option B seven point seven percent. ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, शोधकर्ताओं ने मानव अंग को थ्री डी प्रिंट के जरिए विकसित की जाने की घोषणा की। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए कॉर्निया। आपको बता दें कि वैज्ञानिकों ने पहली बार थ्री डी प्रिंटेड मानव आंख का कॉर्निया बनाया है और इससे नेत्रदान करने वालों की कमी दूर करने और दृष्टिबाधित लाखों लोगों की रोशनी लौटाने में मदद मिल सकती है। तो शोधकर्ताओं ने किस मानव अंग को थ्री डी प्रिंट के जरिए विकसित किए जाने की घोषणा की है? कॉर्निया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत भारतीय और नेपाल के सैनिकों में आपसी सैन्य समन्वय स्थापित करने के लिए किस नाम से उत्तराखंड में संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया गया? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी सूर्य किरण। ठीक है, भारत और नेपाल के सैनिकों में आपसी सैन्य समन्वय स्थापित करने के लिए भारत नेपाल संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण जो है तो एट का आयोजन तीस मई से बारह जून तक उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में किया जा रहा है। ठीक है, ये हो चुका है ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, हाल ही में यू एस पैसिफिक कमांड का नाम परिवर्तित करके क्या रखा गया है, क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर होगा option B U S Indo Pacific command. क्या नाम है? U S Indo Pacific command. आपको बता दें कि अमेरिका के रक्षा मंत्री जिम मैटिस ने घोषणा की होगी यू एस पैसिफिक कमांड का नाम परिवर्तित करके U S Indo Pacific command रख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, केंद्र सरकार ने पूर्व राष्ट्रपति को कार्य का, कार्यालय खर्च के लिए प्रतिवर्ष कितने लाख रुपए देने का फैसला किया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए एक लाख रुपया। ठीक है, केंद्र सरकार ने पूर्व राष्ट्रपति को कार्यालय खर्च करने के लिए प्रतिवर्ष जो तो एक लाख रुपए देने का फैसला किया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत और किस देश के बीच दो हज़ार तीन में हुए सीज फायर समझौते को पूरी तरह लागू करने पर सहमति बन गई है? करेक्ट आंसर है option C Pakistan. Question number twenty four है, भारत ने किस बैंक के साथ राजस्थान परियोजना के लिए इक्कीस पॉइंट सात मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक के साथ। आपको बता दें कि भारत ने विश्व बैंक के साथ राजस्थान परियोजना के लिए इक्कीस पॉइंट सात मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्न में से कौन सा लैटिन अमेरिकी देश नाटो में शामिल होने वाला पहला देश बन गया है? ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कोलंबिया। आपको बता दें कि राष्ट्रपति जुआन मैनुअल सेंटोस ने घोषणा की है कोलंबिया जल्द ही औपचारिक रूप से उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन नाटो में शामिल हो जाएगा। इसे नाटो में शामिल होने वाला पहला लैटिन अमेरिकी राष्ट्र बना देगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने राज्य में प्रत्येक किसान के लिए पाँच लाख रुपए तक जीवन बीमा प्रदान करने की एक अनूठी योजना पर काम कर रही है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है तेलंगाना गवर्नमेंट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री ने स्कूली शिक्षा के समग्र विकास हेतु कौन सी योजना आरंभ की है? करेक्ट आंसर है समग्र शिक्षा, यानी ऑप्शन सी करेक्ट है। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री वर्तमान में जो प्रकाश जावड़ेकर ने नई दिल्ली में पहली बार स्कूल से जो पूर्व उच्च माध्यमिक स्तर पर राज्यों को समर्थन देते हुए स्कूली शिक्षा के लिए एक समेकित योजना समग्र शिक्षा योजना लॉन्च की है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, किस देश ने टीम किस देश किस टीम ने वर्ष दो हज़ार अठारह का थॉमस कप बैडमिंटन खिताब जीता है? इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन सी चाइना। ठीक है, आपको बता दें चीन ने जापान को तीन एक से पराजित कर छः साल के अंतराल के बाद पुरुषों की विश्व बैडमिंटन प्रतियोगिता थॉमस कप खिताब जीत लिया है। ठीक है, तो किस टीम ने वर्ष दो हज़ार अठारह का थॉमस कप बैडमिंटन खिताब जीता है? चीन ने जीता है। किसको हराकर? जापान को तीन एक से पराजित करके छः साल के अंतराल के बाद पुरुषों के विश्व बैडमिंटन प्रतियोगिता थॉमस कप को जीत लिया है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, फिल्म पाकीजा से मशहूर हुई निम्न में से किस दिग्गज अभिनेत्री का मुंबई में निधन हो गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी गीता कपूर। आपको बता दें फिल्म पाकीजा से मशहूर हुई दिग्गज अभिनेत्री जो गीता कपूर का मुंबई में निधन हो गया। गीता कपूर सौ से भी अधिक फिल्मों में काम किया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, किस देश में ग्लोबल विंड समिट का पहला संस्करण आयोजित किया गया? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है option B sorry option A Germany. ठीक है, आपको बता दें ग्लोबल विंड समिट का पहला संस्करण जर्मनी के शहर हैमबर्ग में पच्चीस से अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार अठारह तक आयोजित किया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, चीन में संपन्न अठारहवें शंघाई सहयोग संगठन बैठक में किस देश ने पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर से गुजरने वाली चीन की परियोजना वन बेल्ट वन रोड परियोजना का समर्थन नहीं किया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी भारत ने। आपको बता दें चीन में संपन्न अठारहवें शंघाई सहयोग संगठन बैठक में भारत ने पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर से गुजरने वाली चीन की परियोजना वन बेल्ट वन रोड परियोजना का समर्थन नहीं किया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, जी सेवन ने जी सम्मेलन जी सेवन ने सम्मेलन के दौरान शरणार्थियों समेत महिलाओं और लड़कियों की सहायता और शिक्षा के लिए कितना खर्च करने की घोषणा की गई है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी तीन बिलियन डॉलर। ठीक है, तीन बिलियन डॉलर। आपको बता दें जी सेवन ने सम्मेलन के दौरान शरणार्थियों समेत महिलाओं और लड़कियों की सहायता और शिक्षा के लिए करीब तीन बिलियन डॉलर खर्च करने की घोषणा की है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी सुनील छेत्री ने अब तक कितने गोल दागकर अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी के रिकॉर्ड की बराबरी की है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी सिक्सटी फोर। भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी सुनील छेत्री ने अब तक सिक्सटी फोर गोल दागकर अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी का रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, केंद्र सरकार ने निम्नलिखित में से किसे संघ लोक सेवा आयोग का कार्यवाहक चेयरमैन नियुक्त किया है? यू पी एस सी का। इसका करेक्ट आंसर है अरविंद सक्सेना। ठीक है, अरविंद सक्सेना, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है थर्टी फाइव, तेलंगाना की उस छात्रा का क्या नाम है जो मात्र सोलह साल की उम्र में बीटेक की पढ़ाई पूरी करके राज्य की सबसे कम उम्र की महिला इंजीनियर बन गई हैं? करेक्ट आंसर है इसका Kashi Bhatt Samhita. Question number thirty six है, भारत ने किस देश को हराकर इंटरकॉन्टिनेंटल कप फुटबॉल दो हज़ार अठारह जीता है? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी केन्या। ठीक है, भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान सुनील छेत्री के दो शानदार गोलों की मदद से भारतीय फुटबॉल टीम ने जून दो हज़ार अठारह को हीरो इंटरकॉन्टिनेंटल कप के फाइनल मुकाबले में केन्या को दो शून्य से पराजित किया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, किस एशियाई देश में एशियाई जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप दो हज़ार अठारह आयोजित किया गया? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी जापान में। ठीक है, जापान में एशियाई जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप दो हज़ार अठारह आयोजित किया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, निम्न में से किस देश ने भारत के एक भारत के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए जिसके तहत भारत से गैर बासमती चावल आयात करने पर सहमति मिली है? ऑप्शन इसका राइट है ची, चीन, चाइना। ठीक है, भारत ने चीन के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं जिसके तहत भारत से गैर बासमती चावल आयात करने पर सहमति मिली है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, स्वच्छ भारत के तहत ग्रामीण स्वच्छता कवरेज जून दो हज़ार अठारह में कितने परसेंट तक पहुंच गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी पचासी परसेंट। विश्व के सबसे बड़े व्यवहार परिवर्तन कार्यक्रम स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत भारत का ग्रामीण स्वच्छता कवरेज बढ़कर पचासी परसेंट हो गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, लघु अवधि के निम्न में से किस सीमा तक के फसल ऋणों पर ब्याज में सब्सिडी देने की योजना चालू वित्त वर्ष से प्रत्यक्ष अंतरण लाभ के माध्यम से लागू की जाएगी? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन डी तीन लाख रुपया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है फोर्टी वन, किस हाई कोर्ट ने राज्य की सभी निर्माणाधीन जल विद्युत परियोजनाओं पर रोक लगा दी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है उत्तराखंड हाई कोर्ट ने। ठीक, उत्तराखंड हाई कोर्ट ने राज्य की सभी निर्माणाधीन जल विद्युत परियोजनाओं पर रोक लगा दी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, हरियाणा सरकार ने राज्य में सरकारी नौकरियों में प्रवेश के लिए अधिकतम आयु सीमा चालीस से बढ़ाकर कितने वर्ष कर दी है?
उत्तर है इसका ऑप्शन बी बयालीस वर्ष करेक्ट आंसर है। हरियाणा राज्य सरकार ने राज्य में सरकारी नौकरियों में प्रवेश के लिए अधिकतम आयु सीमा चालीस से बढ़ाकर बयालीस कर दी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, दूरसंचार नियामक ट्राई के मुताबिक किस दूरसंचार किस दूरसंचार कंपनी ने कमाई के लिहाज से मार्च तक करीब बीस परसेंट बाजार हिस्सेदारी के साथ देश की तीसरी सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी बन गई है? करेक्ट आंसर है option A Reliance Jio. Question number forty four है, किस राज्य के शिक्षा विभाग ने राज्य के सभी स्कूलों के लिए पढ़ाई के अलावा अन्य गतिविधियों की सूची जारी की है, जिसमें कहा गया है कि महीने के तीसरे शनिवार छात्र संतों के प्रवचन सुनेंगे? करेक्ट आंसर है option C Rajasthan. Question number forty five है, दूरसंचार विभाग ने ग्यारह जून दो हज़ार अठारह को सी एस सी के साथ साझेदारी में कितने वाईफाई चौपाल का उद्घाटन किया जो ग्रामीण इलाकों में साठ हज़ार वाईफाई हॉटस्पॉट प्रदान करेगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए पाँच हज़ार वाईफाई। ठीक है, केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने नई दिल्ली में सीरी फोर्ट ऑडिटोरियम में पाँच हज़ार सी एस सी वाईफाई चौपाल का उद्घाटन किया है। इसमें ग्रामीण इलाकों में साठ हज़ार वाईफाई हॉटस्पॉट लगाए जा सकेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, विश्व की सबसे उम्रदराज महिला का क्या नाम है क्या नाम था जिनका हाल ही में एक सौ सत्रह वर्ष की आयु में जापान में निधन हो गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए नबी ताजिमा। विश्व की सबसे उम्रदराज महिला नबी ताजिमा का हाल ही में निधन हो गया। एक सौ सत्रह साल दो सौ इकसठ दिन की उम्र में जापान की नबी ताजिमा का निधन हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, हाल ही में किस भारतीय कंपनी ने पहली बार सौ बिलियन डॉलर मार्केट कैप हासिल करने का रिकॉर्ड बनाया है? करेक्ट आंसर है option C T C S. T C S का बाजार मूल्य हंड्रेड बिलियन डॉलर के पार हो गया। इस ऊंचाई पर पहुंचने वाली टी सी एस पहली भारतीय कंपनी बन गई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है दोस्तों, आई I T के पूर्व पचास छात्रों द्वारा हाल ही में बनाई गई राजनीतिक पार्टी का क्या नाम है? करेक्ट आंसर है विश्व बहुजन आज़ाद पार्टी। ठीक है, बहुजन आज़ाद पार्टी यानी ऑप्शन भी करेक्ट है। आपको बता दें कि आई I T के पचास छात्रों के एक समूह ने एस सी, एस टी और ओ बी सी वर्ग के अधिकारों की लड़ाई के लिए अपनी नौकरियां छोड़कर बहुजन आज़ाद पार्टी नामक नई राजनीतिक पार्टी बनाई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, हाल ही में किसके द्वारा कहा गया है कि चीन की ओर से तिब्बत की संस्कृति को विशिष्ट पहचान और सम्मान मिले तो तब वे चीन के साथ रह सकते हैं? करेक्ट आंसर है option B Dalai Lama. Fifty number last question, दलितों के मुद्दे को राष्ट्रीय स्तर पर उठाने हेतु राहुल गांधी द्वारा आरंभ किए गए अभियान का क्या नाम है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए संविधान बचाओ आंदोलन। ठीक है दोस्तों, तो ये थे फिफ्टी क्वेश्चन। अब देख लेते हैं जो क्विज है, पांच क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। पहला क्वेश्चन है, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बन गई है? ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, तो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बिहार के नए राज्यपाल कौन बने हैं? तो हाल ही में बिहार के नए राज्यपाल बने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल कौन बने, इसका भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेल दो हज़ार अठारह में दस मीटर एयर पिस्टल में सौरभ चौधरी ने कौन सा मेडल जीता है? ठीक है, तो ये आपको सारे क्वेश्चन लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट ने किन चुनाव में नोटा का प्रयोग नहीं किए जाने का निर्देश आदेश सुनाया है?
ऑप्शन दे रखे हैं, ठीक है। तो ये थे क्वेश्चन पांच क्विज का आंसर जिसका आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और वीडियो कैसा लगा आपको ये कमेंट जरूर करिए। यदि आपको इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो वीडियो को आप टारगेट रखते हैं पंद्रह हज़ार लाइक्स, यदि पंद्रह हज़ार लाइक्स मिल जाती है इसका नेक्स्ट पार्ट मैं बहुत जल्दी लेकर आऊँगा, ठीक है। तो प्लीज़ यदि आप चैनल पर पहली बार इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही ग्रुप डी एग्जाम के लिए notes online P D F link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो प्लीज़ शेयर जरूर कर दीजिए। आपको आगामी एग्जाम के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। माता पिता का नाम रोशन करिए, जल्दी सफल होइए। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। जय हिंद, जय भारत।